हेलो गाइज वेलकम टू वाइटी एटेक ओफिशिल 3D टच में बहुती जल्द आने वाला है तो दोस्तो वीडियो को शुरू करने से पहले आज की हमारी जो वीडियो है वो sponsored by 11wickets.com दोस्तो यहाँ पर एक fantasy चल रही है क्योंकि यहाँ पर IPL चल रहा है अगर आपको थोड़ी सी भी knowledge है cricket के बारे में तो आप यहाँ पर अपनी game खेल कर कुछ पैसे कमा सकते हैं तो अगर आपके पास अभी account नहीं है तो आपको जो है वो नीचे link में description में दे दूँगा अपना आपको मैं जो है referral code भी दे दूँगा उसकी सहायता से आप जो है वो online earning कमा पाएंगे तो यहाँ पर आपको जब इसको sign in करेंगे तो आपको यहाँ पर 101 रूपीज का जो है वो offer में जो चल रहा है अभी पैसे मिल जाएंगे उसकी सहायता से आप जो है वो यहाँ पर online earning यादि की game खेल पाएंगे और अगर आप अपना referral code अपने friends को देते हैं तो आपको यहाँ पर अच्छी खासी earning भी हो जाएगी कल मैच आप पन्जाब वर्सिस चन्नाई का तो आप यहाँ पर काफी अच्छी खासे पैसे कमा सकते हैं इस game के द्वारा तो दोस्तो अब हम बात कर लेते हैं हमारी वीडियो की दोस्तो official MIUI 10 में 3D touch की support आपको बहुती जल्द देखने को मिलने वाली है पर दोस्तो यहाँ पर अभी यह अलफा रोम में चल रही है तो अभी पब्लिक बेटा में यह नहीं आई है पर दोस्तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इसे fully install किया हुआ है तो अगर हम यहाँ पर बात करें यह आप इसको कैसे इंस्टोल कर सकते हैं या आप इसको कैसे पास सकते हैं मैं आपको सारी इंफोर्मेशन इस वीडियो में देने वाला हूँ पर मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ पहले यहाँ पर देख लीजिये मैंने जो है वो ओफिशल थीम डिफाल्ड थीम यहाँ पर इस्तमाल किया हुआ है और मेरे यहाँ पर आप देख लीजे 3D टच की जो है वो सपोर्ट आ रही है तो इसमें एक और फीचर भी आने वा सकते हैं यहां की home screen देख लिए यहां पर देख लिए अब काफी सारे icons यहां पर आ चुके हैं और इसको अगर आपको नहीं भी चाहिए तो आप इसे remove भी कर सकते हैं जैसे की 4 by 6 आपको चाहिए जैसे normal होती थी उसी प्रकार की आपको फिर से मिल जाएगी तो यहां पर आप देख सकते हैं यह काफी अच्छे तरीके से चल रहा है तो दोस्तो अभी यह सिर्फ Android 8.1 audio and Android Pie के डिवाइसों के लिए ही आया है क्योंकि जो मैंने टेस्ट किया है Redmi Note 4 में जिसके Android 7.0 है उसमें यह function काम नहीं करता है पर दोस्तो अगर हम यहां पर बात करें आप इसे कैसे install कर सकते हैं तो दोस्तो मैं आपको सारी information इस वीडियो में अभी देने वाला हूँ तो चलिए दोस्तो वीडियो को पूदे तरह से अब देखते हैं तो चलिए दोस्तो अब मैं आपको यहां पर दिखा देता हूँ, यहां पर कोई भी 3D टच की सपोर्ट आपको देखने को नहीं मिलती है, तो आप यहां पर देख सकते हैं, किसी भी आइकोन में आप टच करते हैं, तो आपको 3D टच की सपोर्ट देखने को नहीं मिलती है, औ और यहां पर Home & Recent में आपको वह भी option यहां पर 4x6 & 5x6 की जो option निलती है वह भी देखने को नहीं मिलती है दोस्तो आपको एक AP के इंस्टोल करना है दोस्तो यह कोई third party एप नहीं है यह जो है MIUI का Home Launcher जो है axle तो सब्सक्राइब करो आपको करना क्या है आपको डाउनलॉड करकर इसको इंस्टोल कर लेना है दोस्तो आप यहांपर देख सकते हैं मैंने इसे стали अब कर लिया है तो दोस्तो आपको जो है यही इंस्टोल करना है दोस्तो आपको कोई भी third party apps अपने home screen में देखने को नहीं मिलेंगी यह जो है अपका system launcher जो है वो ही upgrade होगा जब आप इसको open करेंगे तो आपको यहाँ पर जो है अब ही मैं आपको दिखा देता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका system launcher है वो upgraded हो गया है पर दोस्तो कभी कबार जैसे यह home screen है इसमें थोड़ी सी changes भी आ जाती है जैसके आपने कुछ layout यहाँ पर बनाई हुई है वो थोड़ी सी change हो जाती है पर मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ तो यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको जो है वो third party launcher यहाँ पर देख लिए यहाँ पर यह थर्ड पार्टी नहीं है यह जो है official launcher है MIUI 10 का तो यहाँ पर आपको 3D support की जो है option देखने को मिल जाती option तो नहीं मिलती आपको जो facility जो एक functionality है वो यहाँ पर देखने को मिल जाती है जो कि काफी अच्छी मेरे को लगी और आपको यहाँ पर अगर हम जाते हैं settings में तो आपको जो है यहाँ पर home and recent में तो आपको यह भी option जो है वो देखने को मिल जाती है तो यहाँ पर आप दे तो आप इसे जो easily uninstall कर सकते हैं, तो यहाँ पर आपको कोई भी एप जो है वो देखने को नहीं मिलेगी, आपको करना क्या होगा, आपको जाना होगा, settings में, मैं भी आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर settings में जाने के बाद, आपको नीचे जाना होगा, manage app और installed apps में, तो यहाँ पर आपको search करना होगा, अपना जो launcher है, यहाँ पर आपको जो home launcher है, system launcher, तो यहाँ पर आपको जो है, uninstall updates कर देनी है, तो आपकी home screen शायद थोड़ी सी change हो जाए, कभी हो जाती है, तो कभी नहीं होती है, तो यहाँ पर मैंने इसको uninstall कर दिया है, तो fully uninstall हो गया है, तो यहाँ पर देख सकते है, home screen शायद हो गई है, क्योंकि यहाँ पर जो हमने update सी, उनको uninstall कर दिया है, तो यही आपको बताता था, पहले कि system में थोड़ी सी changes हो जाती है, तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, कोई भी आपको 3D touch की option यहाँ पर देखने क यहाँ से जा चुकी है, तो देख सकते हैं आप दोस्तों यह जो है, ऐसा इस परकार का आपको एक नया option यहाँ पर देखने को जल्दी मिलेगा, MIUI 10 में, अभी जो है वो अलफा रोम में चार रहा है, चाइनीज अलफा रोम में भी चार रहा है, तो यहाँ पर आप देख सक यही.